तो दोस्तों यहाँ पे आज की इस वीडियो में मैं आपको wipro का इंटरव्यू एक्सपीरियंस शेयर करवाने वाला हूँ और उनसे क्या-क्या क्वेश्चन पूछा गया है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों इनसे कोई भी टेक्निकल क्वेश्चन नहीं पूछा गया, वो कंप्लीटली दोस्तों इंटरव्यूअर पे डिपेंड करता है। तो सारी चीज़ें दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। और दोस्तों यहाँ पे wipro की काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ ऑलरेडी चैनल पर अपलोड हो चुकी है, मैं इंटरव्यू एक्सपीरियंस शेयर ही करता जा रहा हूँ और दोस्तों इससे काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प भी मिलेगी। और एच आर क्वेश्चन भी दोस्तों यहाँ पे जो है मैंने बना दिया है। तो अगर एक्सप्लेन किस तरीके से प्रोजेक्ट किया जाता है इंटरव्यू में तो उसकी वीडियो भी जा करके देख लीजिएगा। और दोस्तों मैंने top ten question already channel पे भी अपलोड कर दिए हैं, तो काफ़ी लोगों ने दोस्तों यहाँ पे एक्सेस कर रखा है। तो अगर अभी तक आपने भी एक्सेस नहीं किया तो दोस्तों आप भी जा करके एक्सेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो है आप टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर दोस्तों यहाँ पे कोई भी आपके डाउट है तो आप जा करके कमेंट कर सकते हैं और आपकी क्वेरी भी रिजॉल्व हो सकती है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो इनका दोस्तों यहाँ पे wipro का इंटरव्यू एक्सपीरियंस था और कोई भी दोस्तों यहाँ पे जो टेक्निकल क्वेश्चन था वो नहीं पूछा गया था। तो क्या-क्या क्वेश्चन इनसे पूछा गया था उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले जो क्वेश्चन पूछा गया कि सेल्फ इंट्रोडक्शन का, कि अपने बारे में इंट्रोडक्शन देना है। तो दोस्तों इस पे भी एक वीडियो मैं बनाऊंगा जहां पे आपको इंडिविजुअली बताऊंगा कि किस तरीके से आपको सेल्फ इंट्रोडक्शन का आंसर करना है। तो उसके लिए भी दोस्तों आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी, तो उस पर भी मैं वीडियो बना दूंगा। तो सेल्फ इंट्रोडक्शन दोस्तों यहाँ पे हर बार जो है इंटरव्यूअर आपसे जरूर क्वेश्चन पूछता है कि सेल्फ इंट्रोडक्शन दीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अबाउट your project, ठीक है, प्रोजेक्ट के बारे में बताइए। तो दोस्तों ऑलरेडी मैंने चैनल पे अपलोड कर दिया है, तो अबाउट your project पे जाकर के वो वीडियो भी एक्सेस कर लीजिएगा, जिससे दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा जो है उससे हेल्पफुल मिलने वाला है कंटेंट, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे you face any problem during project. तो दोस्तों यहाँ पे जो है मैंने उस वीडियो में सारी चीज़ें आपको बताई है कि प्रोजेक्ट को किस तरीके से एक्सप्लेन करना है, कोई भी आपने चैलेंजेस फेस किया है, फ्यूचर क्या है प्रोजेक्ट का, आपका रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है, टेक्नोलॉजी आपने क्या यूज़ किया है प्रोजेक्ट में। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों ऑलरेडी मैंने जो है अपलोड कर दिया है, तो वो वीडियो को जाकर के एक्सेस कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे you face any problem during project. उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इनसे जो है फैमिली बैकग्राउंड के बारे में पूछा गया कि फैमिली बैकग्राउंड के भी बारे में थोड़ा सा बताइए। तो ये दोस्तों यहाँ पे चार क्वेश्चन पूछा गया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इनसे पूछा गया any pressure in life and you can handle it, कोई प्रेशर अगर आपने लाइफ में यहाँ पे झेला है, चैलेंजेस फेस किया है तो उसके बारे में बताइए और आपने कैसे हैंडल किया, तो उसके बारे में दोस्तों यहाँ पे पूछा गया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे पूछा गया कि where do you belong to, तो आप कहाँ से बिलोंग करते हैं। तो दोस्तों इन्होंने राजस्थान बताया था। तो दोस्तों यहाँ पे इंटरव्यूअर ने राजस्थान के भी बारे में पूछा था कि राजस्थान के बारे में थोड़ा सा बताइए। तो ये दोस्तों ये जो सारे क्वेश्चन हैं आप इसे भी एक बार देख लीजिएगा। और उसके बाद दोस्तों लास्ट में जो है ईयर गैप पूछा गया। उसके बाद जो है प्रिपरेशन गैप बिफोर ग्रेजुएशन, तो इन्होंने बताया कि इनका जो है प्रिपरेशन गैप था ग्रेजुएशन से पहले, तो ईयर गैप के बारे में दोस्तों यहाँ पे बातचीत हुई है। और लास्ट में दोस्तों यहाँ पे पूछा गया Last time when did you use HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट, ठीक है। तो लास्ट टाइम आपने कब HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट को यूज किया था, तो इसके बारे में दोस्तों यहाँ पे इंटरव्यूअर ने क्वेश्चन पूछा। अब आप देख सकते हैं दोस्तों कितने सिंपल क्वेश्चन है जो इंटरव्यूअर यहाँ पे करता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जरूरी नहीं कि आपका सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे एचआर क्वेश्चन ही इंटरव्यू हो, आपका टेक्निकल भी हो सकता है। वो कंप्लीटली दोस्तों यहाँ पे इंटरव्यूअर पे डिपेंड करता है कि वो आपका इंटरव्यू किस तरीके से ले रहा है। हो सकता है कभी-कभी किसी कैंडिडेट का दोस्तों यहाँ पे थर्टी मिनट भी इंटरव्यू चलता है। तो दोस्तों ओवरऑल अगर इनके इंटरव्यू की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे सिक्सटीन मिनट के आसपास इनका इंटरव्यू हुआ था और कोई भी दोस्तों यहाँ पे टेक्निकल क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर आपको भी अपना इंटरव्यू एक्सपीरियंस शेयर करना है तो आप जाकर के यहाँ पे मेल आईडी प्रोवाइड है, जाकर के यहाँ पे अपना wipro interview experience आप शेयर कर सकते हैं, जिससे दोस्तों काफ़ी लोगों को यहाँ पे हेल्प मिलने वाली है। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा और अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो दोस्तों टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो दोस्तों सारी वीडियोस आप जाकर के एक्सेस कर लीजिएगा, एचआर इंटरव्यू है और किस तरीके से आपको जो है why do you want to join IT company, तो ये सारी वीडियोस जाकर के एक्सेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।